नमस्कार, आप सभी स्टूडेंट्स का नव्या के एजुकेशनल पोर्टल पर हार्दिक स्वागत है। जैसा कि आप सभी को पता है, अभी हम इंग्लिश ग्रामर के foundational chapter part of speech के बारे में स्टडी कर रहे हैं और आज हम pronoun सीरीज में एक नया टॉपिक पढ़ने जा रहे हैं जिसका नाम है इंटरोगेटिव pronoun और इसे हिंदी में प्रश्नवाचक सर्वनाम कहा जाता है। सबसे पहले हम इसकी हिंदी डेफिनेशन देखते हैं। देखिए, जिन सर्वनाम का प्रयोग वाक्य में प्रश्न पूछने के लिए किया जाता है उन्हें हम प्रश्नवाचक सर्वनाम कहते हैं। कहने का मतलब ये हुआ कि हम जिस शब्द का प्रयोग किसी भी वाक्य में कर्ता के बारे में, सब्जेक्ट के बारे में या किसी नाउन या संज्ञा के बारे में बात कर रहे हैं, उनसे हम जब कोई क्वेश्चन पुटअप करते हैं उसके लिए हम जो उपर्युक्त सर्वनाम का प्रयोग करते हैं उसे हम हिंदी में प्रश्नवाचक सर्वनाम कहते हैं। अब आप इसको इंग्लिश के अकॉर्डिंग देखिए। The appropriate pronoun which is used to ask any question is called interrogative pronoun. इसका मीन्स ये हुआ कि किसी भी सेंटेंस में क्वेश्चन पुटअप करने के लिए हम जिस अप्रोप्रिएट pronoun को यूज कर रहे हैं उसे इंग्लिश में इंटेरोगेटिव pronoun कहा जाता है। अब हम आपके सामने कुछ एग्जाम्पल रखते हैं। देखिए, who, whom, whose, which and what, ये पांच ऐसे डब्ल्यू एच है जिनको हम इंटेरोगेटिव प्रोनाउंस की कैटेगरी में इंक्लूड करते हैं। बाकी अदर को हमने यहाँ पे इंक्लूड नहीं किया है, वो क्यों नहीं किया है उसके बारे में हम आगे डिटेल से डिस्कस करेंगे। आपके सामने कुछ एग्जाम्पल है, पहले उनको देखिए। एग्जाम्पल है जैसे who is your class teacher, आपका क्लास टीचर कौन है, आपकी कक्षा के अध्यापक कौन है। हमने पूछा कौन है तो आंसर क्या मिला, Ram sir is my class teacher, Ram sir is my class teacher. यानी कि यहाँ हु ने राम को रिप्लेस किया। राम कौन है, नाउन है यानी संज्ञा है। तो आपको पता है संज्ञा को रिप्लेस करने के लिए हम pronoun का प्रयोग करते हैं। अब जाहिर सी बात है हमने यहाँ पे क्वेश्चन पुटअप किया है, तो क्वेश्चन पुटअप किया है तो वहां भी हम नाउन को ही रिप्लेस कर रहे हैं, इसीलिए हमने सब्जेक्ट के तौर पर एज ए सब्जेक्ट हमने नाउन को राम को रिप्लेस किया बाय हु। इसी तरह से अगला एग्जाम्पल देखिए, whom did you this pen, आपने ये पेन किसे दिया, किसे या किसको, आपने ये पेन किसको दिया, हमें आंसर मिला I gave this pen to Ram, हमने ये पेन राम को दिया। तो आप यहां भी देख सकते हैं हुम यहां पर ऑब्जेक्ट के बारे में बात कर रहा है, ऑब्जेक्ट कौन है, राम, राम कौन है, नाउन, ये भी नाउन को रिप्लेस कर रहा है। तो हमने हु और हुम, हु आपको पता है सब्जेक्ट को रिप्लेस करता है और हुम ऑब्जेक्ट को रिप्लेस करता है, दोनों को डिफाइन कर दिया है। लेकिन दोनों ही हु और हुम दोनों ही यहाँ पे as a W H, as a interrogative pronoun के तौर पे यूज हो रहे हैं और ये दोनों ही नाउन को रिप्लेस कर रहे हैं। तीसरा एग्जाम्पल देखिए, हुज is that car, वो कार किसकी है।
That car is mine, वो कार मेरी है। मैं कौन हूँ? राम हूँ। तो मेरे को मैंने एड्रेस करने के लिए मैंने यहाँ माइन का प्रयोग किया। तो यहाँ भी देख सकते हैं ये नाउन को ही रिप्लेस कर रहा है। इसी तरह से which is your favourite god, आपका पसंदीदा भगवान कौन सा है? My favourite god is Ram, मैंने आंसर दिया राम। विच, विच क्या पूछ रहा है? आपका पसंदीदा गॉड कौन है, आपका, आपका जो फेवरेट भगवान है वो कौन है? तो हमने आंसर क्या दिया? राम। तो राम भी यहाँ पे नाउन है, तो नाउन को रिप्लेस करने के लिए हमने यहाँ पे विच का प्रयोग किया है। इसी तरह से what is your name, आपका नाम क्या है? My name is Ram, मेरा नाम राम है, ये राम को एड्रेस कर रहा है। तो आप देख सकते हैं इन पाँचों एग्जाम्पल में हमने नाउन को प्रयोग किया। नाउन को रिप्लेस करने के लिए हमने हु, हुम, हुज, विच और व्हाट का यूज किया है। उम्मीद करता हूं यहां तक आपको I mean to say definition और एग्जाम्पल और कुछ आपको सेंटेंस समझ में आ गए होंगे। अब आगे बढ़ने से पहले एक चीज देखना है आपको, यहाँ पे यहां लिखा हुआ है but these are not interrogative pronoun, it's mean when, where, how and why. ये यहाँ पे इंटेरोगेटिव प्रोनाउंस के तौर पर यूज नहीं किए जा सकते। इनको यूज ना करने का सबसे बड़ा रीजन है क्योंकि ये एडवर्ब को रिप्रेजेंट करते हैं। अब ये एडवर्ब को रिप्रेजेंट क्यों करते हैं इसकी जानकारी मैं जब एडवर्ब का टॉपिक आएगा उसमें मैं आपको डिटेल से बताऊंगा। मैं इसके बारे में आपको पर्टिकुलरली बताऊंगा कि इन सारे के सारे डब्ल्यूएस को हम एडवर्ब के तहत उसको एडवर्ब की कैटेगरी में क्यों लेके आते हैं। फिलहाल आपको इतना सा ध्यान रखना है कि when, where, how और वाई को हम यहाँ पर as a interrogative pronoun use नहीं कर सकते। अगर हमें इंटेरोगेटिव pronoun यूज करना है तो हमें only for who, whom, whose, which और व्हाट का ही यूज करना है। Is that clear? चलिए आगे देखते हैं। अब हम आपके सामने कुछ रूल्स देखते हैं। Now we shall know about uses every interrogative pronoun one by one below, यानी कि अब हम एक एक डब्ल्यूएच के बारे में स्टडी करेंगे, उन सारे इंटेरोगेटिव जो प्रोनाउंस है उनके बारे में स्टडी करेंगे जो इस टॉपिक में यूज किए जाते हैं और इनको जन, इनको हम जनरली यूज करते हैं। अब कैसे करते हैं वो देख लीजिए। सबसे पहले हम लेंगे यूज ऑफ हु, यानी हु का प्रयोग। हम हु का प्रयोग कैसे करते हैं वो देखिए। हु का मतलब होता है कौन, किसने और किन्होंने, ठीक है, ये तो इसका हिंदी मीन हो गया। अब इसका यूज देखते हैं, इसका यूज कैसे करते हैं। Who is used to find out the subject and specially for the living nouns in the sentence. इसका मतलब ये हुआ कि हु का प्रयोग हम सब्जेक्ट को ढूंढने के लिए करते हैं। दूसरी बात, इसको हम लिविंग नाउन के तौर पर यूज करते हैं, यानी ये केवल और केवल सजीव के लिए प्रयोग किया जाता है। इतना सा आपको हमेशा ध्यान रखना है। अब आप एग्जाम्पल देखिए, जैसे एग्जाम्पल है हु आर प्लेइंग क्रिकेट. यहां पे ये लिखा हुआ है कि क्रिकेट कौन खेल रहे हैं, या हु कौन, कौन खेल रहे हैं, हम पूछ रहे हैं कौन, अभी कौन यानी कि सब्जेक्ट के बारे में पूछ रहा है कि कौन क्रिकेट खेल रहे हैं, तो हमने आंसर दिया the children are playing cricket, यानी इस सेंटेंस में सब्जेक्ट कौन है, the children. तो इस सब्जेक्ट को रिप्लेस करने के लिए हमने हु का प्रयोग किया। और आपको यह भी पता है कि हमारा रूल्स कहता है कि हु हमेशा सब्जेक्ट को पता लगाने के लिए प्रयोग किया जाता है, इसीलिए हमने यहाँ पे हु को the children को रिप्लेस करने के लिए यूज किया है। अब आप दूसरा देखिए, यूज ऑफ हुम, यानी हम हुम का प्रयोग कैसे करते हैं। हुम का मतलब क्या होता है? हुम का मतलब होता है किसे या किसको। ये दोनों अपोजिट है। हु यहाँ पे सब्जेक्ट के बारे में पता लगाता है, जबकि हुम यहाँ पर ऑब्जेक्ट के बारे में पता लगाता है। ये किसी भी सेंटेंस में दिए गए ऑब्जेक्ट की जानकारी लेने के लिए प्रयोग किया जाता है, ये आपको पता होना चाहिए। दूसरी बात, इसका भी यूज हम सेम कैटेगरी में करते हैं, यानी कि लिविंग नाउन्स के लिए इसका यूज किया जाता है। तो ये दोनों सेम कंडीशन में यूज होते हैं, बस फर्क इतना सा है कि ये सब्जेक्ट को फिगर आउट करता है जबकि ये ऑब्जेक्ट को फिगर आउट करता है। आपके सामने एक, एक एग्जाम्पल है, उसको देखिए। हुम हैज ही इनवाइटेड, ठीक है, उसने किसे आमंत्रित किया, उसने किसको आमंत्रित किया। हम यहाँ पे अब उसने, उसने कौन है, सब्जेक्ट है, तो सब्जेक्ट तो यहाँ पे ऑलरेडी है, हमें पता है, लेकिन हमें पता है ऑब्जेक्ट नहीं है। उसने किसे, किसको आमंत्रित किया, जाहिर सी बात है किसी और को करेगा। अब किसी और को करेगा तो वो यहाँ पे ऑब्जेक्ट के तौर पर आएगा। आप एग्जाम्पल देखिए, आंसर देखिए, he has invited his friends, उसने अपने दोस्तों को आमंत्रित किया। हमने क्या पूछा कि उसने किसको, किसको मतलब दोस्तों को। अब यहाँ पे देख सकते हैं ये फ्रेंड्स है जो ऑब्जेक्ट के तौर पर आया है, सब्जेक्ट के तौर पे ऑलरेडी ही है, तो यहाँ पे ये पीछे आया, बीच में आया, तो हम कह सकते हैं कि ये हुम यहाँ पे ऑब्जेक्ट के बारे में पूछ रहा है, यानी कि फ्रेंड्स यहाँ पर ऑब्जेक्ट है, ये भी नाउन है, और फ्रेंड्स यहाँ पर लिविंग पर्सन है, लिविंग नाउन है। तो आपको पता है कि हुम और हु दोनों ही लिविंग नाउन्स के लिए यूज किए जाते हैं। दूसरी बात, हु का प्रयोग सब्जेक्ट के लिए होता है और हुम का प्रयोग ऑब्जेक्ट के लिए होता है। उम्मीद करता हूं यहां तक आपको अच्छी तरह समझ में आ गया होगा। इसके बाद आगे देखते हैं यूज ऑफ हुज। हुज का प्रयोग कैसे करते हैं। हुज का मतलब क्या होता है? हुज का मतलब होता है किसका, किसके और किसकी। इसका प्रयोग हम सब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट दोनों का ही पता लगाने के लिए करते हैं, यानी सब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट दोनों के ही मालिक का पता लगाने के लिए। यानी सब्जेक्ट के तौर पे या ऑब्जेक्ट के तौर पे अगर किसी सेंटेंस में हमें उनके सब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट के तौर पर दिए गए शब्द के हम ओनर का पता लगाना हो, मालिक का पता लगाना हो, तो उसके लिए हम हुज का प्रयोग करते हैं। दोबारा नोटिस कर लीजिए कि अगर कोई सेंटेंस दिया हुआ है, उसमें हमें किसी सब्जेक्ट का पता लगाना है या किसी ऑब्जेक्ट का पता लगाना है, लेकिन वो दोनों ही ओनर होने चाहिए, मालिक होने चाहिए। तो किसी भी सेंटेंस में मालिक का पता लगाने के लिए हम हुज का प्रयोग करते हैं। कैसे करते हैं वो देख लीजिए। एग्जाम्पल है हुज is that car, वह कार किसकी है। जाहिर सी बात है राम की, मोहन की, श्याम की, किसी की भी हो सकती है। तो हम यहाँ कह रहे हैं कि वो कार किसकी है, वो राम की है, मेरी है, किसी की भी हो सकती है। तो हमने आंसर दिया that car is mine, वो कार मेरी है। तो यानी कि मैं उस पर अपना अधिकार दिखा रहा हूं, अपना मैं संबंध दिखा रहा हूं, मैं उसका ओनर हूं। तो ओनरशिप दिखाने के लिए हम यहाँ पे हुज का प्रयोग करते हैं और माइन का प्रयोग हमने यहाँ पे एज ए ऑब्जेक्ट किया है। उम्मीद करता हूं ये भी आपको अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा। इसके बाद हम पढ़ेंगे विच के बारे में कि विच का मीन्स क्या होता है और विच का यूजेस क्या होता है। विच का मीन्स होता है कौन सा, कौन से और कौन सी। इसका यूज कैसे करते हैं वो देख लीजिए। इसका भी यूज हम सेम टू सेम कंडीशन में करते हैं, यानी कि सब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट को पता लगाने के लिए करते हैं। दूसरा, इसका प्रयोग हमेशा मल्टीपल जो चॉइसेस होते हैं, हमारे सामने ऑप्शन होते हैं, उसमें से किसी एक को पिकअप करना हो, दो को पिकअप करना हो, तो उस कंडीशन के लिए हम विच का प्रयोग करते हैं। इस चीज का आपको हमेशा ध्यान रखना है कि हमारे सामने मल्टीपल ऑप्शन है, उसमें से किसी को हमें फिगर आउट करना है, किसी को पिकअप करना है, तो उसके लिए हम विच का प्रयोग करते हैं। और विच भी हमेशा सब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट के तौर पर यूज किया जा सकता है। अब कैसे करेंगे आप एग्जांपल देखिए। जैसे एग्जांपल है सब्जेक्ट के अनुसार। सब्जेक्ट के अनुसार एग्जांपल क्या है, हमें सब्जेक्ट को पिकअप करना है। कैसे करेंगे देखिए, विच इज योर बुक, आपकी किताब कौन सी है, आपकी किताब कौन सी है। तो जाहिर सी बात है अगर मैंने विच की जगह अगर वो आंसर लिख दिया तो वो डायरेक्टली सब्जेक्ट बन जाएगा। तो देखिए हमने ऐसा ही किया है, which is your book, English is my book. मैंने कुछ भी नहीं किया, मैंने इसी सेंटेंस को कॉपी कर दिया, मैंने विच को हटा करके मैंने इंग्लिश लिख दिया। मैं यहाँ पे मैथ भी लिख सकता हूँ, साइंस भी लिख सकता हूँ। तो मैंने यहाँ पे सब्जेक्ट पता लगाने के लिए मैंने इंग्लिश का यूज किया और इंग्लिश यहाँ पे सब्जेक्ट के तौर पर यूज हुआ है। तो हम कह सकते हैं कि इसको सब्जेक्ट के तौर पर भी यूज कर सकते हैं। इसी तरह से अगर हमें इसको ऑब्जेक्ट के तौर पर यूज करना है वो कैसे करेंगे देखिए, which language do you like, आप कौन सी लैंग्वेज पसंद करते हैं, कौन सी भाषा पसंद करते हैं। तो आंसर क्या होगा, आई लाइक इंग्लिश लैंग्वेज। अब देखिए इंग्लिश लैंग्वेज यहाँ पे ऑब्जेक्ट के तौर पर आया, सब्जेक्ट के बाद में आया, क्योंकि सब्जेक्ट तो ऑलरेडी यहाँ पर आई है, तो ये ऑब्जेक्ट के तौर पर आया। तो मैंने क्या कहा था कि विच का प्रयोग हम सब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट दोनों ही कंडीशन में यूज कर सकते हैं। उम्मीद करता हूं यहां तक आपको अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, अब हम पढ़ेंगे यूज ऑफ वोट, यानी वोट के प्रयोग के बारे में। वोट का मतलब होता है क्या। अब वोट का यूज कैसे करते हैं वो देखिए, what is use to find out subject and object in the sentence, यानी कि बिल्कुल सिंपल सी बात है, किसी भी सेंटेंस में हमें सब्जेक्ट या ऑब्जेक्ट का पता लगाना हो तो उस कंडीशन के लिए हम वोट का प्रयोग करते हैं। दूसरा, what is used for non living things, non living nouns, यानी ये हमेशा कोई भी काम हो, कोई कार्य हो, कोई वस्तु हो, नॉन लिविंग चीजों के लिए, नॉन लिविंग संज्ञाओं के लिए इसका प्रयोग किया जाता है, यानी कि ये कभी भी लिविंग नाउन के लिए प्रयोग नहीं किया जा सकता। And now third, which sorry what is sometimes use to find out any position and profession. कभी कभी हम इसका प्रयोग किसी पोजीशन, रैंक और प्रोफेशन, ऑक्यूपेसी के बारे में जानने के लिए भी करते हैं। जैसे मान लो किसी का हमें व्यवसाय जानना हो, किसी का बिजनेस जानना हो, या उसकी बिजनेस में कौन सी रैंक है, कौन सी पोस्ट है, उसके बारे में जानकारी लेनी हो, तो भी हम वोट का प्रयोग करते हैं। बस आपको ये तीन चीजों का ध्यान रखना है। अब मैं आपके सामने दो दो एग्जाम्पल रखता हूँ जहां इसकी आपको अच्छी तरह से जानकारी मिल जाएगी। एग्जाम्पल है सब्जेक्ट के अनुसार, आप पहले इसको सब्जेक्ट के अनुसार देखिएगा। यहां पे यह है कि what is your father, आपके पापा क्या है, आपके पापा क्या है। जाहिर सी बात है हम उसके पापा के बिजनेस के बारे में बात कर रहे हैं, तो हम इसके प्रोफेशन के बारे में बात कर रहे हैं। तो हमने आंसर दिया my father is doctor. तो यहाँ पे हमने सब्जेक्ट के तौर पर इसका आंसर दिया my father is a doctor, teacher, आप कुछ भी आंसर दे सकते हो, वो आप पे डिपेंड करता है, लेकिन यहाँ पे ये सब्जेक्ट के बारे में बात कर रहा है। दूसरा सेंटेंस है what did you buy today, आपने आज क्या खरीदा, आपने आज क्या खरीदा, यानी कि ऑब्जेक्ट के बारे में बात कर रहा है, क्या। तो आई बाउट बुक्स, मैंने किताबें खरीदी। अब जाहिर सी बात है किताबें यहाँ पर क्या है, नॉन लिविंग थिंग्स है, तो यहाँ पे मैं ऑब्जेक्ट को इंडिकेट कर रहा हूं नॉन लिविंग थिंग्स के माध्यम से। तो उम्मीद करता हूं यहाँ पर आपको अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा। इसके बाद हम आगे पढ़ेंगे use of preposition plus whom, यानी कि हम कभी-कभी हुम के पहले प्रीपोजिशन का प्रयोग करते हैं। वो कैसे करते हैं, कौन सा प्रीपोजिशन यूज करते हैं, उसके बारे में आपको बताता हूं। देखिए इसका अगर मान लो हमने हुम के आगे प्रीपोजिशन का प्रयोग कर दिया तो इसका हिंदी अर्थ होगा किसके बारे में, ठीक है। अच्छा, इसका यूज कैसे करते हैं, प्रीपोजिशन के साथ में होम का प्रयोग जब भी करते हैं वो हमेशा लिविंग नाउन्स का पता लगाने के लिए करते हैं, यानी कि सजीव का पता लगाने के लिए करते हैं। आप एग्जाम्पल देखिए, जैसे एग्जाम्पल है by whom was the was the Ramayana written, Ramayan किसके बारे में लिखी गई, है ना। क्वेश्चन पूछ रहा है रामायण किसके बारे में, तो आपको पता है ना कि बाई, बाई क्या है यहाँ पे, बाई है प्रीपोजिशन, तो प्रीपोजिशन के साथ हमने होम का यूज किया, तो जाहिर सी बात है ये प्रीपोजिशन प्लस होम हो गया। अगर प्रीपोजिशन प्लस होम हो रहा है और वहां पे बाई प्लस होम आ रहा है तो उसका हिंदी अर्थ होगा किसके बारे में। तो हमारा क्वेश्चन क्या था कि रामायण किसके बारे में लिखी गई, तो आंसर क्या होगा, रामायण वाज रिटन बाई या अबाउट राम, राम के बारे में लिखी गई, सीता के बारे में लिखी गई, तो जिसके बारे में लिखी गई हमें उसका आंसर देना है। तो हमने क्या किया, किसके बारे में, यानी कि हम इस चीज का पता लगाना चाहते हैं, तो उसके लिए हम यहां पर प्रीपोजिशन प्लस होम के तौर पर बाई प्लस होम का प्रयोग करेंगे। उम्मीद करता हूं यह भी आपको अच्छी तरह से नॉलेज में आ गया होगा। इसके बाद हम पढ़ेंगे लास्ट एंड फाइनल यूज के बारे में। Use of which, what and whose, कहने का मतलब विच, वोट और हुज को हम किस तरह से प्रयोग कर सकते हैं। सबसे पहले देखिए इनका इनका मीन्स क्या होता है। विच का मतलब होता है कौन सा, कौन से, कौन सी। वोट का मतलब होता है क्या और किस, और हुज का मतलब होता है किसका, किसके और किसकी। ये तो इसका हिंदी अर्थ हो गया, ठीक है ना। अब इसका यूज कैसे करते हैं, इसको यूज करते हैं कभी-कभी इंटरोगेटिव एडजेक्टिव के तौर पे भी यूज किया जा सकता है। इस इसका आपको हमेशा ध्यान रखना है। मैंने क्या बताया कि कभी-कभी इसको इंटरोगेटिव एडजेक्टिव के तौर पर भी यूज कर सकते हैं। कैसे करेंगे, मैं आपके सामने तीन एग्जाम्पल रखता हूं, उसको देखिएगा ध्यान से।
हमारा पहला एग्जांपल है which books are you reading आप कौन सी किताब पढ़ रहे हैं? कौन सी किताब? यानी कि हम यहाँ पे नाउन को फिगर आउट कर रहे हैं नाउन को क्वालिफाई कर रहे हैं, कौन सी किताब? हमने कहा इंग्लिश की किताब मैथ्स की किताब साइंस की किताब, जो भी चाहे आप आंसर दे सकते हैं। हमने आंसर क्या दिया? I am reading English book I am reading math book I am reading science book आप कुछ भी आंसर दे सकते हैं, ठीक है ना? तो यहाँ पे एडजेक्टिव के तौर पर यूज़ हो रहा है। इसी तरह से what books have you read आपने कौन सी किताब पढ़ी है? आपने कौन सी किताब पढ़ी है? तो हमने आंसर दिया I have read English book हमने इंग्लिश की बुक्स पढ़ी है। इसी तरह से हुज पेन इज़ दैट ठीक है, ये पेन किसका है? दैट इज़ राजेश पेन ये राजेश का पेन है। तो आप देख सकते हैं, हमने यहाँ पे इंग्लिश बुक्स इंग्लिश बुक्स और राजेश पेन, इन सभी को हमने एडजेक्टिव के तौर पे यूज़ किया है। तो उम्मीद करता हूँ आज का चैप्टर आपको अच्छा लगा होगा, समझ में आ गया होगा। फिर भी अगर आपको इस चैप्टर से रिलेटेड कोई भी डाउट हो, कोई भी सस्पियस हो, कुछ भी प्रॉब्लम हो, आप हमारे ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर और हमारे को आपकी प्रॉब्लम सॉरी आप अपनी प्रॉब्लम को शेयर कर सकते हैं। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much.